हेलो एर्वीवन, I am MK and you are watching Take Office और इस वीडियों हम बात करने माले OxygenOS के latest build के बारे में जो कि हमारे Redmi के Note 4 device के लिए available हुआ है जिसे Amit के तरफ से port किया गया है और एक final build है जो कि OnePlus 5 device का port room है हमारे device के लिए जहाँ पर आपको Android version 9 देखने को मिलता है June 1, 2020 का latest security patch है और लीने जो इसका 3.18.140 का kernel देखने को मिलता है जहाँ पर OxygenOS के build 9.0.11 है जो कि final build Amit के तरफ से और काफी अच्छा आपको detail भी देखने को मिलेगा और बहुत साथ चीज़े यहाँ पर improvement किया गया है जो कि आपको रियल में काफी ज़्यादा पसंद आने वाला है तो वीडियो को फुरा एंटक watch करते रहे हैं और आपने वीडियो को लाइक नहीं के तो लाइक कर दे और पसंद आता है रिव्यू तो लाइक करना अधरवाज नहीं आते तो आप डिसलाइक भी कर सकते हो यह डिपेंड करता है आपके पसंद के वाले के लाइक डिसलाइक में से कोई एक ज़रूर करना वीडियो वाच करने के बाद यहाँ पर आपको face unlock देहने को मिल जाता है जो कि oxygen noise का है काम करता है fingerprint का response मुझे काफी ज़्यादा अच्छा लगा है one time में यह काम कर जाता है तो आपको double tap करने के लिए होत नहीं है fingerprint unlocking के लिए वही पर आगे कर आते है back side पे तो आपको मिल जाता है battery का detail जो कि fully use हुआ है तो मैं आपके साथ share करने वाला हूँ यहाँ पर button and gestures मिल जाता है जिसका आप benefit ले सकते हो जैसा के previous के build में था यहाँ पर display कंदर आपका reading mode, night mode, color collaboration वगरा और ambient display भी working मिलता है यहाँ पर आप ambient display चेक करना चाहते हो तो यह आपको working मिलेगा जैसा के मैंने आपको startup में ही दिखाया था तो यह थ्वा सा delay है लेकिन काम करता है आप देख सकते हो तो जब भी यह look आता है वो काफी अच्छा सा feel देता है यहाँ पर आपको मिल जाता है status bar के option जहाँ पर network वगरा आप इनेबल कर सकते हो speed meters वगरा को और यहाँ पर आपको Bluetooth वी working मिलता है और आप calling या फी audio call वगरा के लिए use कर सकते हो music listen के लिए ब्लोज के अंदर कोई भी issue दिखाई नहीं देता है flashlight वी आपको working है कोई problem नहीं आता है और यहाँ पर हाट वगरा क्योंकि by default यह access नहीं कर पाता है तो आपको error देखनी को मिलेगा यहाँ प्रमिशन देने के बाद यह काम करने लग जाएगा और आप यहाँ पर पाट्रेट वगरा विजो क्लिक कर सकते हो को भी problem देखनी को नहीं मिलेगा यहाँ पर slow motion भी दिया गया है तो आपको यहाँ पर देख से तो मैंने भी 16 रिकॉर्ड किया है आपको देखनी को मिल रहा है हलका असा क्योंकि मैंने काफी स्टीज किया था तो थो अब वो आप प्लस पॉइंट मिल जाता है इसके MIUI के अंदर जीकेम का गो वर्जिन आपको by default मिल जाता है बट आप डिफरेंट जी बिल्कुली पास हो जाएगा और आप बैंकी के अब भी यूज कर पाऊगे प्रिवेस के पिल्ड में हाडवेर लाइटिंग काम नहीं कर रहा था पैच यूज करना पड़ता था बट बाइट यहाँ पर इनेवल है तो आपको पैच की चिरुवत नहीं परने वाला है कर देने के बाद आप कॉल कर सकते हो वीडियो कॉल कर सकते हो कोई भी इसूज आपको देहने को नहीं मिलने वाला है और आप मज़े से यूज कर पाऊगे इस रोम को और इस रोम का स्मूधनेस मुझे काफी ज़्यादा बेटर लगा है और मैक्सिमुम बग्स यहाँ पर फ वाम स्क्रीन के लिए उसके आपका प्रॉलम है जो फिक्स हो जाएगा यहाँ पर है जो लाइफ वॉल्ट पर दिया गया ऑक्सिजन हो इसका जो कि फिलाल मैं वह यूज कर रहा हूं तो आप इसका यूज कर सकते हो या फिर डिफ्रेंट चेंज भी कर सकते हो प्रिवेस के प्लेटर अलग से डालना पूरता था बट यहाँ पर डिफोल्ट इनेवल मिलता है तो आपको टेंशन लेने के जुबत नहीं रहेगी प्लेटर से रिलेटेड और अप्लिकेशन या मैजिक्स मोडियूल था क्योंकि सब कुछ इस वार बिल्ड में इंक्लूड किया गया है जो कि यह प्लस पॉइंट है प्रिवेस के बिल्ड में तो हीटिंग भी देखने को मेरा था कई सारे यूजर को तो हीटिंग यहाँ पर रिसॉल्व कर दिया गया है तो आप गेमिंग अगरा करते हो तो आपको हीटिंग देखने को नहीं मिलेगा रही बास बैटेविक आप तो आप देख सकते हो 19 नार्स पहले ही से जो चार्ज किया गया तो फुल ले और फुल यूज किया गया तो 11 आर्स 51 यानि 12 आर्स का स्क्रीन ओंटाइंग मिला है जो कि बहुत बहुत ब्लस पॉइंट है ऑक्सिजन यूजर्स के लिए इस लोग को यूज करने बाद काफी अच्छा बैटरी देखनी को मिलेगा बद जरूरी नहीं कि आपको यहां में आपको 12 आर्स का स्क्रीन ओंटाइंग दिखा रहा हूं तो आपको भी मिले यह डिपेंड करता है डिपरेंट इफरेंट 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 यूज के हिसाफ से लेकिन अच्छा था आपको ब अच्छा बैटरी बग था प्रिवेस के बिल्ड में उसे फिक्स कर दिया गया है तो बहुत सारे यूजर्स डिमांड करते हैं वहाई कासर स्क्रीन यूज नहीं है तो हम यूज नहीं कर पाएंगे बट यहां पर आपको इनेवल मिल जाता है आपको टेंसल लेने के जोड़ ले सकते हो और प्रिवेस के जितने भी बग थे मैक्सिमूम है जो यहां पर फिक्स कर दिये गए तो आपको काफी अच्छा स्टेबिलेटी देखनी को मिलेगा रही बाद अन्टू का स्कोर तो आपको नॉर्माल सा देखनी को मिलता है जो कि बैटेवकाव के लिए भी काफ हीटिन किया गए हीटिंग नहीं है और नॉर्माल यूजच पर मुझे हीटिंग ज़रा से भी देखनी को नहीं मिला बाद यहां पर पब्जी स्टार्ट करने के बाद हलका सा हीट फिल हो रहा है तो आप चाहो तो यहां पर अंडरग्राउंड वगरा यूज़ कर सकते हो कर हो जाने के बाद यहां पर लैग मुझे देहने को नहीं मिला है ताब अच्छा खासा है जो पब्जी भी यहां पर प्ले कर सकते हो बट करना पड़ेगा अगर आप ऑक्सिजन ओसके लवर हो तो भाई कोई आग या साउंड भी है हेटफोन में ना अलग डाल रखा है अब क है कि अधा थो आधा रखाए कि मैंने आपको कंप्लीट डीटेल दे देए इस रोम के बारे में रही वाद फ्लैसिंग की फ्लैस कैसे करना या तब बिल्कुली सिंपल वे है डाउनूड करना है आपको और वाइब करने के बाद फ्लैस करते हैं आप किसी भी रोम पर क्यू तो फ्लैस करना हो और इसके साथ एक मॉड्यूल प्रवाइड किया गया है लो लाइट के लिए अगर आपको लाइटिंग काफी जादा लगता है अगर आप यूज कर रहे हो तो और आप चासे हो कर सकते हो एसे मुझे अन्यक्त को अच्छे से काम कर रहा है तो फिर से रिक करना यानि लाइक या डिसलाइक में से कोई एक आपको option select करना है जिसे मुझे बात चलेगा कि मुझे क्या improvement करना चाहिए और कितना ज्याद़ आपको पसंद आया तो लाइक डिसलाइक करना ना भूले और दोस्तों किया शेयर जरूर करते हैं WhatsApp पे Facebook पे Twitter पे जहां पर आप कर स करते हो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में बाबाई